बिहार से एक बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है, जहां पर कि bhagalpur railway station परिसर में जीआरपी थाना के सामने कार पार्किंग में बम मिला और बम मिलने से दहशत फैली। इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। मिली जानकारी के अनुसार रात बारह बजकर पाँच मिनट की यह घटना बताई जा रही है, जहां पर कि कार पार्किंग में ठेले पर चार पांच लोग आपस में बातचीत कर रहे थे। इसी बीच हाई मास्ट की लाइट में लगभग 10 से 15 फीट की दूरी पर रखे रस्सी से लपेटे और पाइप बांधा हुआ सामान पर उन लोगों की नज़र पड़ी। बम के आकार में दिखने वाला इस वस्तु पर जैसे ही नज़र पड़ा, उन सभी के होश उड़ गए और बम बम का हल्ला मचाते हुए साइकिल स्टैंड की ओर चले गए। देखते ही देखते कार पार्किंग में मौजूद अन्य लोग भी वहां से भाग गए और आरपीएफ इंस्पेक्टर को जैसे ही इसकी जानकारी मिली वे तुरंत मौके पर पहुंचे। दहशत फैलाने के लिए शरारती तत्वों का यह हरकत हो सकता है, यह आरपीएफ इंस्पेक्टर ने बताया और बम निरोधक दस्ता को सूचना दी गई इसी मौके पर। हालांकि बम निरोधक दस्ता के पहुंचने तक इस बम को पानी में डालकर रखा गया, जिससे कोई भी हादसा ना हो। इसी बीच नाथनगर इंस्पेक्टर भी मौके पर पहुंच गए और मुख्यालय को भी इसकी सूचना दे दी गई। आपको बता दें कि फरवरी 2020 में भी नाथनगर स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या दो के पास पटरी पर डेटोनेटर बम मिला था। कुछ दिन बाद ही इसे स्टेशन परिसर में बम विस्फोट में एक अधेड़ की मौत हो गई थी। वहीं छः से सात महीना पहले ही bhagalpur railway station को उड़ाने की धमकी भी मिली थी। और यहाँ पर सवाल यह खड़ा होता है कि जब इतने सारे घटना एक साथ अगर भागलपुर में हो रहे हैं तो यहाँ पर सीधा सवाल पुलिस के काम पर उठ रहा है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कई और जानकारी हम लाएंगे। फिलहाल आपको बता दें कि इस खबर की पुष्टि हमारा चैनल नहीं करता है, लेकिन इस घटना को लेकर जैसे ही और भी अपडेट निकलकर सामने आएगी उसकी जानकारी आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में देंगे। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं और साथ ही नए ट्रेनों के अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।